हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel A S smart classes में। जैसे कि शिक्षक भर्ती से संबंधित जो भी लेटेस्ट अपडेट होती है वो मैं आपको अपने चैनल के माध्यम से बताने की कोशिश करती हूँ। आज यहाँ पर इस वीडियो में Bihar शिक्षक भर्ती को लेकर बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट हैं जो आपको देना है। Bihar में आरक्षण को बढ़ाने को लेकर बिल पेश किया गया था, तो ये बिल पास हो गया है। Bihar में अब पचहत्तर फीसदी आरक्षण मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या ये जो bpsc tre2.0 की वैकेंसी आई है, क्या इसमें ये आरक्षण लागू होगा और अगर लागू होगा तो किसे किसे इसका लाभ मिलने वाला है। इसकी संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। साथ ही में पीआरटी suplimentary result को लेकर भी इंपॉर्टेंट अपडेट है जो इस वीडियो में मैं आपको देने वाली हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। जो भी चैनल पर नए हो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी ही अपडेट उनको आगे भी मिलती रहे। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले तो हम देख लेते हैं कि Bihar में पचहत्तर परसेंट आरक्षण लागू। Bihar में जो आरक्षण बढ़ाने की बात चल रही थी वो पचहत्तर परसेंट आरक्षण लागू कर दिया गया है। राज्यपाल की मंजूरी के बाद जारी की गई ये अधिसूचना। आगे देखते हैं इसमें क्या दिया हुआ है। पचास फीसदी से बढ़कर हुआ पैंसठ परसेंट हुआ आरक्षित वर्ग का कोटा। तो यहाँ पर देखिए संपूर्ण जानकारी है कि किसको कितना आरक्षण और बढ़ा दिया गया है। आगे यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगी। Bihar में पचहत्तर फीसदी आरक्षण लागू हो गया है। Bihar विधानमंडल के दोनों सदनों से पारित आरक्षण संशोधन विधेयक पर राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर की मुहर लगने के साथ ही मंगलवार को सरकार ने गजट प्रकाशित कर इसे अधिसूचित कर दिया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का कहना है कि सभी विभाग आरक्षण के नए प्रावधान तत्काल लागू करेंगे। इसके साथ ही सरकारी नौकरी व शैक्षिक संस्थानों के नामांकन में आरक्षित वर्ग के कोटे में पंद्रह फीसदी का इजाफा हुआ है। यह पचास से पैंसठ फीसदी पहुंच गया है। वहीं अनारक्षित वर्ग के पैंतीस फीसदी कोटा में दस फीसदी सामान्य वर्ग के आर्थिक रूप से कमजोर लोगों के लिए आरक्षित है। तो यहाँ पर देखिए आरक्षित वर्ग के अंतर्गत जो आते हैं उनको पंद्रह फीसदी का फायदा हुआ है। और साथ ही में अगर सामान्य वर्ग की बात करें तो सामान्य वर्ग में जो आर्थिक रूप से कमजोर लोग हैं उनका उनका टोटल पैंतीस फीसदी कोटा होता है। तो पैंतीस फीसदी में दस फीसदी जो आर्थिक रूप से कमजोर है उनके लिए आरक्षित किया गया है। आगे देखिए इसी में है दो विधेयकों की गजट अधिसूचना जारी की गई। जिन दो विधेयकों की गजट अधिसूचना जारी की गई उनमें Bihar शैक्षणिक संस्थानों में नामांकन आरक्षण संशोधन अधिनियम दो हज़ार तेईस एवं Bihar पदों एवं सेवाओं में आरक्षण अनुसूचित जातियों अनुसूचित जनजातियों अन्य पिछड़े वर्ग के लिए संशोधन अधिनियम दो हज़ार तेईस शामिल है। इसमें पैंसठ फीसदी कोटा सभी तरह के आरक्षित वर्ग और पैंतीस फीसदी अनारक्षित वर्ग के लिए निर्धारित कर दिया गया है। तो यहाँ पर देखिए निर्धारित कर दिया गया है कि पैंसठ फीसदी कोटा आरक्षित वर्ग के लिए है और पैंतीस फीसदी कोटा अनारक्षित वर्ग के लिए है, जिसमें पैंतीस फीसदी में जो सामान्य में आर्थिक रूप से कमजोर आ जाते हैं दस परसेंट उनके लिए हो जाता है, जो यहाँ पर आगे देखिए दिया भी हुआ है। यहाँ पर देखिए साफ साफ दिया भी हुआ है कि आरक्षण फीसदी में एससी को पहले सोलह था और अब बीस हो गया है, एसटी में पहले एक था अब दो हो गया है, ईबीसी में आपका पहले अठारह था और अब पच्चीस हो गया है। ऐसे बीसी में बारह था और अब अठारह हो गया है। नेक्स्ट अगर बात करें महिलाओं की, कि महिलाओं को 35 परसेंट क्षैतिज महिलाओं का जो 35 परसेंट क्षैतिज आरक्षण था वो लागू रहेगा। आरक्षण का संशोधित प्रावधान लागू होने के बाद सभी वर्ग या समुदाय की महिलाओं के लिए सरकारी नौकरियों और नामांकन में पहले से लागू पैंतीस फ़ीसदी क्षैतिज आरक्षण की व्यवस्था यथावत लागू रहेगी। महिलाओं के लिए व्यवस्था पहले से ही थी, जो आगे भी यथावत लागू रहेगी। सभी वर्ग की महिलाओं को मिलने वाली आरक्षण की यह सुविधा जारी रहेगी। आरक्षण संबंधित नए नियम में इसमें किसी भी तरह का संशोधन या बदलाव नहीं किया गया है। तो महिलाओं के लिए जो आरक्षण लागू था पैंतीस परसेंट वो लागू रहेगा, इसमें कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। यहाँ पर देखिए ये भी दिया हुआ है कि आरक्षण का जो दायरा बढ़ाया गया है इसकी वजह क्या है। तो सरकार के स्तर से प्रकाशित गजट में आरक्षण का दायरा बढ़ाने से संबंधित वजह भी बताई गई है। सरकार ने कहा कि Bihar में कराए गए जाति सर्वेक्षण में एकत्र आंकड़ों के विश्लेषण से पता चला कि अवसर और स्थिति में समानता के संविधान में पोषित लक्ष्य को पूरा करने के लिए पिछड़े वर्गों, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के बड़े हिस्से को बढ़ावा देने की जरूरत है। इन वर्गों के उत्थान के लिए सकारात्मक उपाय एवं योजनाओं के माध्यम से हुए प्रयास नाकाफी हैं। मतलब अभी तक जो आरक्षण व्यवस्था लागू थी तथा जो जो भी उपाय किए जा रहे थे, सकारात्मक योजनाएँ जो जो भी चलाई जा रही थी कि S C, S T, E B C, B C ये सभी ऊपर आएँ तो वो नाकाफ़ी हैं, इसीलिए इनके आरक्षण को के दायरा को बढ़ाया जाता है जिससे ये लोग भी आगे बढ़कर आएँ। नेक्स्ट देखिए बात करें कि ये जो आरक्षण लागू हुआ है ये आपका T R E two point में लागू होगा कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए साफ साफ आदेश भी आ गया है कि प्रक्रियाधीन व नई भर्तियों में लागू होगा बड़ा बढ़ा आरक्षण। मतलब ये जो आपकी वैकेंसी हैं या जो अभी आई हुई हैं, जो अभी चल रही हैं, इनमें आपका आरक्षण व्यवस्था लागू होगा। जिन विज्ञप्ति पदों पर प्रक्रिया पूरी नहीं हुई है वहाँ भी नई आरक्षण व्यवस्था का लाभ मिलेगा। राज्य सरकार गरीब और पिछड़े सब तबके तक अधिक से अधिक लाभ पहुँचाने के लिए गंभीर अधिसूचना जारी होने के कुछ ही घंटे बाद मुख्यमंत्री ने आला अधिकारियों के संग बैठक की और यहाँ पे देखिए साफ साफ लिखा हुआ है कि एक लाख बाईस हज़ार शिक्षकों व छः हज़ार साठ हेडमास्टरों की बहाली में भी बढ़ा आरक्षण लागू करने की तैयारी है यहाँ पर। तो यहाँ से ये तो क्लियर हो गया कि ये जो नई vacancy T R E two point O की है इसमें भी आपका आरक्षण लागू होगा। साथ ही में आगे भी जो भी वैकेंसी आएंगी सभी में लागू होगा। कैसे लागू होगा ये ऊपर मैंने आपको बता दिया है। नेक्स्ट बात करेंगे P R T supplementary result की। तो यहाँ पर जो T R E one point O में जो शिक्षक बन चुके हैं उनकी ज्वाइनिंग लेटर लेने की आज अंतिम तिथि है। मतलब आज से जितने शिक्षक ज्वाइन कर लेंगे वही आगे शिक्षक बन जाएंगे और जो भी आज तक ज्वाइनिंग लेटर नहीं लेंगे मतलब वो सीट आपकी खाली हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए अभी एक दिन मैंने वीडियो के माध्यम से बताया था कि पीआरटी में चार हज़ार कुछ सीटें रिक्त हैं, लेकिन यहाँ पर और भी काफ़ी ज़्यादा की संख्या में सीटें रिक्त हुई हैं क्योंकि बहुत से ऐसे शिक्षक हैं जैसे जो नियोजित शिक्षक थे पहले से जहाँ पढ़ा रहे थे उनको काफ़ी वहाँ से दूर दूर जगह दे दिया गया है, दो दो सौ तीन तीन सौ किलोमीटर दूर आउट एरिया में दे दिया गया है, तो उन लोगों ने भी वहाँ ज्वाइन नहीं किया है, तो वो सीटें भी आपकी खाली हो गई। तो यहाँ पर देखिए पूरी पूरी उम्मीद है कि दस से बारह हज़ार आपकी सीटों पर suplimentry result जारी होगा। ज्वाइनिंग लेटर की आज लास्ट डेट है, आज से इन लोगों को कंफर्म हो जाएगा कि कुल कितने सीटें रिक्त हैं, इसी के बाद ये लोग suplimentry result निकालेंगे। तो अब जल्द ही आपको suplimentry result देखने को मिलेगा।
जैसे ही इससे संबंधित और कोई न्यूज़ आएगी, मैं आपको बताने की कोशिश करूँगी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दें। जो भी चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसी ही अपडेट आपको आगे भी मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys.